हलो गाइज मेरे नामें रोहित और आप देख रहे हैं रोहित जी फिश्लक चैनल तो दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं इसके बारे में इसको तो आप जानते ही होगे दोस्तों वीडियो को पूरा देखिएगा चैनल को लैक सब्सक्राइब सेड करेगा तो दोस्तों में आपको पूरा यूज बता हुआ किस तरह से कौन से सीजन में इसको हमें यूज करना है और कौन सी मचली को यह लगता है तो दोस्तों सबसे पहले तो हम बात करेंगे कि हमारी फिश कौन सी कौन सी होंगे जिसको यह हीटर पूरे बारा महीने लगता है तो दोस्तों हमार लगाएंगे आप तो है जो है प्रोथ नहीं करेगा चलिए दोस्तों फ्लॉवराउंड के बारे में हो गया है अब बात करते हैं हमारी गोल्ड फिश को इसकी इतनी ज़्यादा ज़रुवत नहीं रहती है गोल्ड फिश के इलावा और भी कुछ फिश होती है उनको इसकी सब हैं नहीं करता है वारना गरम पानी के चक्कार में आपकी मरजाएंगे दोस्तों सिर्फ मशलियों को लगाना है जो आपको बताया है फ्लावर हॉन उसको यह बारा महीनी लगता है वह भी ट्वेंटी नाइन डिग्री ट्वेंटी डिग्री पर सेट होता है अगर गर्मियों आप लगाएंगे तो जितना टेंपरिचर आपका जो जो वैदर में रहत बताओ रहा है यह मेरे पास 1500 वाट का एक्विरियम ना इसको लगाना है तो आप उसमें 200 वाट का स्को बताओ रहा हूं जैसे एक फिट का अगर टेंक हो गया तो पचास वार्ट का लगा सकते हो कोई दिख्कत नहीं है तो डाइफिट में दोस्तों आपको तो यह देड़ सो वाटकर खाईना पड़ेगा यह काम करता है दाइफिट से लेकर तीन फिट तक एक यह में देट्स बड़का बद्स डिगरी पर चलाओं अच्छा पानी करेंगा मचली को कोई प्रब्म नहीं होने बाली उसके बाद बात करेंगे दोस्तों साथीन से चार फ हो गया मुझे लगता ऐसा 300 तक जाता है 300 का आपका 6-7-8 फिट के एक्क्वेरियम में बढ़िया काम करता है अगर नहीं काम कर रहे तो ऐसे आपको दो हीटर लगाने पड़ेंगे ठीक है दोस्तों एक बात और आपको बता जारा हूं कभी आप हीटर खईदो तो कभी सस्ता कन खईदो जैसे मैं आपको कुछ कम्पणिया बता गरा हूं जैसे यह एलेक्ट्रिकल का है यह discretion है आप इसको खईदे YouTube का का हीटर है इसको आप खरीद दोस्तों वहुत ही अच्छा काम करता एक कम्यनी और आतीuges सोव आप वो का भी खरी सकती है और एक वीनस्ग को आता है दूस्तों तो आप ये तीन कम्पण verdad फ्क खराब हो जाते हैं element दिखराब हो जाते हैं ज्यादा अच्छी performance नहीं होती है उनकी तो दोस्तों यह तो मैंने आपको बता दिया हीटर के बारे में ठीक है तो किस तरह कैसे आपको यह रवड आती है सक्षन कप आते हैं इसको आप चिपका के अप इतना पानी भरिये स्रिफ यहां तक पानी भरिया इससे उपर पानी अगर बढ़ना चाहते है और पूर दबाना चाहते तो अभी कोई दिक्कत नहीं है लेकिन मैं रेक्मेंट करता हूं कि सिर्फ आप यहां त करके बताइए कि मेरा वाट्सप नंबर भी रहता है मुझे कमेंट करके लेकिन वाट्सप पर मुझे कॉल ना करें आप सिर्फ वाट्सप पर मुझे एक स्मस होड़ सकते हो मैं उसका रपलाई जैसे फ्री होता हूं तो आपको रिपलाई कर दूँगा दोस्तों और भी करना सब्सक्राइब करना शेयर करना पर दोस्तों में ठीक है दोस्तों अगले वीडियो के लिए थोड़ा सा इंतजार करें तब तक मिलते हैं जै हिंद जै भारत